नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Subodh Digital यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे एसबीआई बैंक का मोबाइल नंबर कैसे चेंज करना है। इस वीडियो में आपको बताएंगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। दोस्तों, एसबीआई बैंक का आपके पास खाता है, आप मोबाइल नंबर चेंज करना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। इस वीडियो में आपको बताएंगे स्टेप बाय स्टेप कैसे अपना मोबाइल नंबर को चेंज करना है। आप ऑनलाइन घर बैठे अपने मोबाइल से या फिर अपने लैपटॉप से SBI बैंक का मोबाइल नंबर चेंज कर सकते हैं। आपके बैंक में पुराना मोबाइल नंबर खो गया है, चोरी हो गया है, तो आप किस तरीके से अपना मोबाइल नंबर चेंज करेंगे इस वीडियो में आपको बताएंगे। तो वीडियो को पूरा देखना होगा, स्टेप बाय स्टेप आपको समझना होगा। आप अपने मोबाइल से घर बैठे मोबाइल नंबर को चेंज कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इस वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा ये वीडियो आपको कैसा लगा है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
मोबाइल नंबर चेंज करने के लिए अपने मोबाइल में या लैपटॉप में गूगल ब्राउज़र ओपन करना है। उसके बाद आपको सर्च करना है एसबीआई बैंक। आपके सामने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का वेबसाइट आ जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। आपके सामने यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन आ जाएगा लॉगिन करने का, तो आपको लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे फिर से आपको लॉगिन वाला ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पे बिना इंटरनेट बैंकिंग के और जिसका मोबाइल नंबर खो गया है, चोरी हो गया है, उसका मोबाइल नंबर कैसे चेंज होगा इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो वीडियो पूरा देखिएगा तो आपको समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे करना क्या है, अगर आपके पास इंटरनेट बैंकिंग है तो यहाँ पे अपना यूजर आईडी, पासवर्ड और यहाँ पे कैप्चा कोड इस बॉक्स में टाइप करो और यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करना है। फिर नंबर पे ओटीपी आएगा, ओटीपी देख के सिंपली यहाँ पे लॉगिन कर लेना है। जिसके पास इंटरनेट बैंकिंग नहीं है, मोबाइल नंबर खो गया, चोरी हो गया है, उसका कैसे होगा तो वीडियो पूरा देखिएगा। इस वीडियो में आपको पूरा जानकारी देंगे, तो वीडियो को पूरा देखना है। तो यहाँ पे हम लॉगिन कर लेते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं एसबीआई बैंक के ऑफिशियल वेबसाइट पे लॉगिन हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको ध्यान से देखना है किस तरीके से आपको जो है मोबाइल नंबर लिंक करना है, यानी चेंज करना है। तो देख सकते हैं यहाँ, यहाँ पे एक ऑप्शन है एसबीआई के नीचे थ्री डॉट है, आपको ये थ्री डॉट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा माई अकाउंट प्रोफाइल, तो आपको माई अकाउंट का जो प्रोफाइल है इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे फिर से नीचे आना है और यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई देगा प्रोफाइल का, आपको प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पे अपना प्रोफाइल का फिर से ऑप्शन आ जाएगा प्रोफाइल माई प्रोफाइल, तो यहाँ पे जो है फिर से ये जो ऑप्शन है प्रोफाइल का, इसी पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है एक दूसरा पेज खुलेगा। यहाँ पे आपसे पूछेगा प्रोफाइल पासवर्ड, तो एक होता है लॉगिन पासवर्ड, एक होता है प्रोफाइल पासवर्ड। तो अपना प्रोफाइल पासवर्ड देख के सबमिट करना है। तो चलिए यहाँ पे हम सबमिट कर लेते हैं।
प्रोफाइल पासवर्ड देने के बाद सबमिट कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपका डिटेल आ जाएगा। देख सकते हैं सारा डिटेल, आपका नाम सब कुछ यहाँ पे आ जाएगा। तो यहाँ पे पुराना मोबाइल नंबर भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे नया मोबाइल नंबर अगर आपको चेंज करना है तो नीचे दो ऑप्शन मिल रहा है, change mobile number through branch और दूसरा है change mobile number domestic only ATM through. तो यहाँ पे जो हम आपको बताने वाला एटीएम थ्रू के माध्यम से, तो ये नीचे वाला जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप चेंज वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपसे पूछेगा नया मोबाइल नंबर, जो आप मोबाइल नंबर न्यू नंबर को ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पर अपना न्यू नंबर ऐड करना है, फिर यहाँ पे वही नंबर टाइप कर देना है। तो यहाँ पे अपना नंबर कुछ इस तरीके से आपको लिख देना है जो आप यहाँ पे ऐड करना चाहते हैं। तो यहाँ पे नंबर आपको लिख देना है, ठीक है। दोनों बॉक्स में सेम नंबर आपको देना है, क्लिक करना है, उसके बाद ओके कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा एटीएम इंटरनेट बैंकिंग अप्रूवल। तो ये जो ऑप्शन है फर्स्ट वाला, इसी पे आपको क्लिक करके आपको प्रोसीड कर देना है। जैसे आप प्रोसीड पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपका एटीएम अकाउंट नंबर, ब्रांच सब कुछ देखने को मिल जाएगा। तो ये सही है, इस पर टिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपका एटीएम कार्ड का डिटेल आ जाएगा। तो हमारे पास दो एटीएम है, तो एक एक्सपायर हो चुका है, एक, एक कार्ड एक्टिव है। तो यहाँ पे ये वाला कार्ड पे टिक करेंगे और कंफर्म पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अकाउंट होल्डर का नाम, तो कार्ड जो एटीएम कार्ड में आपका नाम है यहाँ पे टाइप करना है, एक्सपायरी डेट, पिन नंबर, उसके बाद कैप्चा दे, दे के आपको प्रोसीड कर देना है। तो यहाँ पे समझ लीजिए कार्ड में जो नाम लिखा है यहाँ पे लिख देना है, एक्सपायरी मंथ और ईयर, अपना पिन कैप्चा दे के सब प्रोसीड करना है, ठीक है। प्रोसीड करने के बाद दोस्तों यहाँ पे सक्सेस हो जाएगा। अब आपको थोड़ा सा वेट करना है, ये ऑटोमेटिक रिफ्रेश होगा। आपको यहाँ पे बैक वगैरह कुछ भी नहीं करना है, ये ऑटोमेटिक यहाँ पे आपका डेबिट कार्ड वैलिडेशन हो जाएगा सक्सेसफुल, ठीक है। वैलिडेशन हो जाएगा आपका सक्सेसफुल। और यहाँ पे बताया गया है, यहाँ पे लिखा है thank you for register mobile number change request kindly pending, यानी कि बताया पेंडिंग है, kindly complete the registration processing according to option select by you. मतलब हमने जो सेलेक्ट किया है ऑप्शन वो है हमारा ऑप्शन जो है एटीएम थ्रू है। तो अब आपको करना क्या है कि आपके जो है मोबाइल नंबर, जो आपने नया नंबर को ऐड किया है उस नंबर पे एक एसएमएस आएगा। तो एसएमएस में आपको बताया जाएगा कि क्या है। तो उस एसएमएस में आपको एक रेफरेंस नंबर मिलेगा। तो रेफरेंस नंबर लेकर आपको जो है एटीएम मशीन पे जाना है, ठीक है। तो एटीएम मशीन पे जाके क्या करना है मैं आपको करके दिखाता हूँ। उससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि अगर आपके बैंक में जो मोबाइल नंबर लिंक है वो चोरी हो गया है, आपके पास नहीं है, आपके पास नंबर खो गया है, आपके पास इंटरनेट बैंकिंग नहीं है, तो दोस्तों इतना काम करने के बाद भी आपको ब्रांच जाना ही पड़ता है। कुल मिला के जो है किसी भी मतलब एटीएम मशीन में जाना पड़ता है। लेकिन आपके बैंक में एक कोई भी नंबर लिंक नहीं है, और इंटरनेट बैंकिंग नहीं है तो आप अपने बैंक में जाकर बिना एटीएम कार्ड के इंटरनेट बैंकिंग ले सकते हैं। ये एसबीआई बैंक में फैसिलिटी है, ठीक है। तो सबसे पहले अपना इंटरनेट बैंकिंग ले लीजिए एसबीआई के ब्रांच में जाके योनो ऐप का, ठीक है। नहीं तो आपको जो है एक फॉर्म जाके भरना होगा जिसमें आपको मोबाइल नंबर नया वाला और पुराना वाला लिखना होगा, बैंक पासबुक का जीरोक्स लगा के जमा करना होगा और नया मोबाइल नंबर अपडेट हो जाएगा। तो पुराना मोबाइल नंबर जिसका खो गया है, चोरी हो गया है, उसके लिए ऑनलाइन कोई भी ऑप्शन नहीं है, ऑनलाइन ऑप्शन नहीं दिया जा नहीं दिया गया है, क्योंकि जब तक पुराने ओटीपी आपको नहीं मिल पाएगा तब तक नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो पुराना अगर आपके पास नंबर है तो आप इस तरीके से कर सकते हैं, और पुराना नंबर नहीं है तो फिर आपको ब्रांच जाना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे जिसके पास पुराना नंबर है तो इतना प्रोसेस करने के बाद आपको एटीएम मशीन पे जाना है और आपके नंबर पे एक रेफरेंस नंबर मिलेगा, ठीक है, उसको लेकर जाना है, ठीक है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ।
अपने नज़दीकी किसी भी एटीएम मशीन पे आपको चले जाना है। एटीएम मशीन में आपको अपना कार्ड को लगा देना है। कार्ड लगाने के बाद एक सेकेंड आपको वेट करना है। उसके बाद आपके सामने यहाँ पे भाषा सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा, तो आपको भाषा सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको कोई भी दो डिजिट का नंबर टाइप करना है, जैसे एक दो तीन, कोई भी नंबर आपको यहाँ पे टाइप कर लेना है। उसके बाद आपको यस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यस वाले के आगे जो बटन है इस पे आपको क्लिक करना है। फिर आपको अपना एटीएम कार्ड का पिन जो है चार डिजिट का यहाँ पे पिन देकर आपको यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है। एटीएम कार्ड का जो पिन है वही आपको यहाँ पे टाइप करना है। पिन टाइप करने के बाद दोस्तों यहाँ पे इस तरीके का नेक्स्ट ऑप्शन आएगा। नेक्स्ट में आपको यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो है इधर साइड से तीन नंबर पे सर्विस का ऑप्शन, तो मैंने मार्का लगा दिया है। सर्विस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। फिर यहाँ पे एक ऑप्शन है, देख सकते हैं इधर साइड में एक ऑप्शन है ऑर्डर का और उस मार्का लगाया हुआ है, ऑर्डर पे आपको क्लिक करना है। फिर यहाँ पे साइड में एक नंबर पे इंटरनेट बैंकिंग जो ऑप्शन है ऊपर वाला, ऊपर वाले पे आपको क्लिक कर देना है। फिर आपको अपना रेफरेंस नंबर टाइप करना है, जो एसएमएस में आपको नंबर मिला है दस डिजिट, दस डिजिट का रेफरेंस नंबर आपको यहाँ पे टाइप कर देना है। उसके बाद यस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। रेफरेंस नंबर देने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको जो है नंबर आ जाएगा और यहाँ पे फिर से यस पूछेगा कंफर्मेशन के लिए, तो आपको यस कर देना है।
कंफर्म करने के बाद दोस्तों एटीएम कार्ड मशीन से निकाल देना है, आपका एटीएम कार्ड से मोबाइल नंबर चेंज हो जाएगा। तो इस तरीके से आप एटीएम के थ्रू और नेट बैंकिंग के थ्रू मोबाइल नंबर चेंज कर सकते हैं। अगर आपके पास।